दोस्तों फाइनली ये वीडियो आ चुका है कि कैसे मैं अपने वीडियो एडिट करता हूं। सारा एक्सपीरियंस मैं आपको बताने वाला हूं इस वीडियो में। अगर आप एक नए क्रिएटर हैं या फिर ओल्ड क्रिएटर हैं, अगर आप सीखना चाहते हैं कि कैसे आप मोबाइल फोन से, एक मोबाइल फोन से कैसे एडिटिंग कर सकते हैं, इसी मोबाइल फोन से मैं एडिटिंग करता हूं और आप कैसे इसी मोबाइल फोन से एडिटिंग कर सकते हैं, आपको एक ऐसा एप्लीकेशन बताऊंगा जो मैं यूज करता हूं, आप कर सकते हैं। आपको सीखने की जरूरत है, वीडियो को बिल्कुल स्किप करना तो आपकी मर्जी है। बाकी अगर आप सीखना चाहते हैं कि कैसे एडिटिंग करेंगे प्रॉपर तरीके से, कैसे वीडियो एडिट करते हैं, कैसे बैकग्राउंड रिमूव करते हैं, कैसे ग्रीन स्क्रीन यूज करते हैं, कैसे इफेक्ट लगाते हैं, जूम इन जूम आउट, ये सारे फीचर्स आपको आज की इस वीडियो में पता चल जाएंगे कि कैसे लोग ऑडियो अलग से कैसे लगाते हैं, कैसे एक्सपोर्ट करते हैं, सारी चीजें आपको पता चल जाएंगी किस प्लेटफॉर्म के लिए कैसे कैसे वीडियो एडिट करना है। मैं आपको इस वीडियो में सारी जानकारी दूंगा। वीडियो थोड़ा लंबी हो सकती है, लेकिन अगर आप एक नए क्रिएटर हैं तो आपके लिए बहुत ज्यादा सही चीज है। और आप किसी भी लाइन में काम कर रहे हो, अगर आप ये बेसिक चीजें जो मैंने आपको बताई हैं, अगर आप ये सीख जाते हैं तो आपको एडिटिंग करने से कोई रोक नहीं सकता। लेकिन प्रैक्टिस आपको करनी पड़ेगी। मैंने आपको सिर्फ आइडिया दिया है, करके दिखाया है, लेकिन अब आपको इसको प्रैक्टिस करना है। जितना ज्यादा आप प्रैक्टिस करेंगे उतना ज्यादा आप सीखेंगे, क्योंकि सीखने से ही, प्रैक्टिस करने से ही आप चीजों को ज्यादा से समझ सकते हैं और उसको अच्छे से अच्छे से कर सकते हैं और उसको हमेशा आप इंप्रूवमेंट लाते रहेंगे और डे बाय डे आपको कुछ नए नए आइडिया मिलेंगे, आप नए नए तरीके से एडिटिंग खुद सीख पाएंगे। लेकिन बेसिक आइडिया मैंने आपको दे दिया इस वीडियो में। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। चलिए मैं आपको बताता हूं कि मैं कैसे अपने मोबाइल से अपनी वीडियो एडिट करता हूं। मैं आपको पूरा फुल ट्यूटोरियल बताता हूं, ठीक है। अब दोस्तों यहां पर आप देख सकते हैं vn video editing app, मैं इसी ऐप का इस्तेमाल करता हूं अपनी वीडियो को एडिट करने में। अगर आप चाहते हैं तो आप काइनमास्टर भी यूज कर सकते हैं, यहां से काइनमास्टर भी है, लेकिन काइनमास्टर में आपको क्या है कि ट्रेडमार्क आ सकता है, यहां पर लोगो आ सकता है उसका, ठीक है, वाटरमार्क। लेकिन यहां पर जो मैं vn use करता हूं यहां पर कोई वाटरमार्क नहीं आता है। सबसे अच्छा एप्लीकेशन मुझे लगता है अगर आप मोबाइल से एडिट करना चाहते हैं। यहां पर आप पता है 4K तक आप सारी चीजें कर सकते हैं, फोर, 4K तक आप एक्सपोर्ट कर सकते हैं। यहां पर देख सकते हैं आप, यहां पर आपको 4K तक एक्सपोर्ट करने का ऑप्शन मिलता है, तो ये मुझे बहुत अच्छा लगता है। ये देख सकते हैं आप 4K तक आप एक्सपोर्ट कर सकते हैं। तो इस पर आपको कोई वाटरमार्क नहीं आता, कोई भी नहीं, क्योंकि ये बिल्कुल फ्री एप्लीकेशन है और आपको कोई वाटरमार्क देखने को नहीं मिलता है। अब यहां पर देखो, अब इस एप्लीकेशन को आप डाउनलोड कर लेंगे। देखिए मैं आपको एक बेसिक चीज बताऊंगा, ज्यादा ऐसी चीजें बता दूंगा जिससे आप अच्छा वीडियो शूट कर सकते हैं अगर आप करना चाहते हैं, ठीक है। अब यहां से देखो, इस ऐप को आप ओपन करेंगे, यहां से आप देख सकते हैं प्लस का आइकन है, यहां से आपको न्यू प्रोजेक्ट पे आपको क्लिक करना है। अब यहां पर जैसे आप क्लिक करेंगे अब दोस्तों इसके बाद आप देख सकते हैं यहाँ पर आपके जो भी मोबाइल के वीडियोस हैं वो यहाँ पर आ जाएंगे, ठीक है। सारे वीडियोस यहाँ पर आ जाएंगे, जो भी चीजें इमेज वीडियो यहाँ से आ जाएंगे और यहाँ से आप अपने हिसाब से एक्सपोर्ट कर सकते हैं। अब देखिए मान लीजिए मैं यहाँ पर इस वीडियो को यहाँ से ले लेता हूँ, ठीक है, और यहाँ से इसको नेक्स्ट करता हूँ, ठीक है। जैसे मैं करूंगा देख सकते हैं ये मेरा वीडियो पूरा यहाँ पर आ चुका है, ये देखिए पूरा वीडियो मेरा आ चुका है, ठीक है। अब ये वीडियो आ चुका है। अब इसमें जो भी प्रॉब्लम्स हैं, कैसे आपको एडिट करना है, सारे फीचर्स यहाँ पर नीचे दिए गए हैं। मैं आपको एक एक करके सारे एक्सप्लेन करूंगा और किसका क्या काम है। अब देखिए सबसे पहले ये वीडियो मेरी आ चुकी है। अब यहाँ पर देखिए जैसे मान लीजिए कि यहाँ पर मैं प्ले करता हूँ तो यहाँ पर देखिए स्टार्टिंग में कुछ यहाँ पर कमियां हैं तो उनको आपको कट करना होता है ना, स्प्लिट करके कट करना होता है। जो भी कमियां आप यहाँ से इसको इंक्रीज कर लीजिए और यहाँ से जैसे मान लीजिए इतना पार्ट नहीं सही है आपका, ठीक है, तो यहां से इतना पार्ट जो है यहां से नीचे देख सकते हैं ये आपको डार्क लाइन शो होगा, यहां से पता चल जाएगा कि आपकी आवाज कहां से स्टार्ट है। और यहां से आप यहां से इसको कट कर सकते हैं, यहां पर क्लिक करके यहां से आप कट कर दीजिए, ठीक है। जैसे कट करेंगे देखिए दो पार्ट में ये डिवाइड हो चुका आपका वीडियो, और ये पार्ट खराब है, यहां पर क्लिक करके इसे डिलीट कर दीजिए तो आपका ये देखिए वो वाला पार्ट डिलीट हो चुका है। अब इतना आपने कर दिया। अब देखिए यहां पर मान लीजिए आपने इमेज ये वीडियो है, अब इसे थोड़ा सा आपको लग रहा है कि आपका वीडियो नहीं सही है, मतलब उसमें अगर आप फिल्टर लगाना चाहते हैं तो फिल्टर लगा सकते हैं। सबसे पहली बात यहां पर फिल्टर का ऑप्शन है, फिल्टर पे जाना है। जैसे इसको सिलेक्ट किया इस पार्ट में और फिल्टर पे क्लिक किया और ये देख सकते हैं काफी सारे फिल्टर है। ये देखिए आप अपने हिसाब से जो भी फिल्टर लगाना चाहें आप लगा सकते हैं। ये देखिए तो यहाँ पर बहुत सारे फिल्टर मिल जाते हैं। अगर आप जो पहले से ऑलरेडी उनको लगाना चाहें, अगर आप खुद से एडजस्ट करना चाहें तो यहां से आप खुद से एडजस्ट कर सकते हैं। ये देखिए अपने हिसाब से आप फिल्टर ऐड कर लेंगे और यहां से क्लिक कर लेंगे तो ये देख सकते हैं फिल्टर आपकी वीडियो में लग चुका है। कितनी पहले कैसी वीडियो थी और कैसी बन चुकी है, ठीक है, ये आपकी फिल्टर लग गया। अब यहां पर आपको क्या करना है मैं आपको बताता हूं। अब मान लीजिए ये वीडियो है, इस पर आपको कुछ पार्ट्स को आपको जैसे मैंने आपको बता दिया कि आपको यहां से जो भी पार्ट खराब लगता है तो ऐसे करके जितना भी पार्ट आप यहां से प्ले करेंगे इसको सुनेंगे और इतना पार्ट आपको खराब लगता है यहां से आप क्लिक करेंगे और जैसे मान लीजिए बीच का पार्ट खराब लग रहा है, इतना ज्यादा नहीं सही है, तो यहां से आप इतना दोनों क्लिक करके या बीच में क्लिक करके यहां से आप इसे डिलीट कर देंगे तो उतना बीच का पार्ट आपका डिलीट हो जाए।
दोस्तों आज की इस
ये तो आपका होगा कि वीडियो मान लीजिए आप एक शूट में नहीं कर पाते हैं, बीच में काफी ज्यादा कट होते हैं, ठीक है, ब्रेक लेते हैं, तो उस हिसाब से आप वीडियो यहां से कट कर लेंगे। कट करना मैंने आपको बता दिया, इस तरीके से कट हो जाएगा आपका वीडियो। अब यहां पर मान लीजिए आप स्टार्टिंग में, अब मैं आपको एक ऐसा फीचर, मान लीजिए स्टार्टिंग आप करना चाहते हैं कुछ नए तरीके से, नए अंदाज में, जैसे कि यहाँ पर इफेक्ट्स मिलते हैं। अगर आप स्टार्टिंग करेंगे तो यहाँ से कुछ इस तरीके इफेक्ट्स मिलते हैं। जैसे स्टार्टिंग में आपको कुछ इफेक्ट डालने हैं, कैसे आपका वीडियो आया स्टार्टिंग से शुरू हो, तो इस तरीके से आप ऐड कर सकते हैं।
ईश्वर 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 ईश्वर।
कुछ सारे, काफी सारे यहाँ पर आपको मिल जाते हैं। ये देखिए जैसे ये लगाना है, ऐसे काफी सारे मिल जाते हैं। तो जो भी आप लगाना चाहें, जैसे यहाँ पर ऐसे ऐड कर देंगे और जैसे यहाँ पर देख सकते हैं ये कितने सेकंड तक आपको लगाना है, ये जो भी इफेक्ट है यहाँ पर क्लिक कर देंगे और जैसे आप इसे प्ले करेंगे जैसे प्ले करेंगे ये देखिए यहां पर, ये देखिए कुछ इस तरीके से इफेक्ट लग जाएगा और जितने भी पार्ट में लगाना आप लगा सकते हैं।
ईश्वर ईश्वर अल्लाह ते
इसको स्प्लिट कर दीजिए यहां से, और अगर आप इसके बीच में दोनों क्लिप के बीच में चाहते हैं लगाना तो यहां से आप ये देखिए दोनों क्लिप के बीच में भी आप लगा सकते हैं। काफी सारे आपको यहाँ पर ट्रांजिशंस मिल जाते हैं, ये ट्रांजिशन कहलाते हैं।
सबको सबको को सम्मत को सम
दो क्लिप के बीच में आप कौन से ट्रांजिशन लगा सकते हैं, ये देखिए ब्लर लगाना चाहे ब्लर लगा सकते हैं। और इसके बाद जैसे आपका ये क्लिप खत्म होगा इसके बाद से देख सकते हैं कुछ इस तरीके से आपका एनिमेशन लग जाएगा।
तेरो नाम को सम्मत दे भग
तो ये तो ये तो हो गया एनिमेशन लगाने की बात, आप जैसे लगा सकते हैं। अब देखिए जो भी वीडियो है, मान लीजिए ये वीडियो है, ठीक है। अब इसमें आपको चाहिए स्टार्टिंग में जैसे यहां पर यहां पर आपको कुछ ऐसा करना है कि आपको स्पीड को स्लो करना है, स्लो मोशन में वीडियो बनाना है या फिर फास्ट में बनाना है, तो यहां पर आपको स्पीड का ऑप्शन मिल जाता है, स्पीड पर क्लिक करेंगे और देखिए जैसे इस पार्ट में थोड़ा सा पार्ट मान लीजिए इतने पार्ट में आपको चाहिए स्लो मोशन, तो इतना पार्ट आप सिलेक्ट कर लेंगे छह सेकंड का, ठीक है, छह सात सेकंड का, और यहां पर क्लिक कर देंगे।
में शूट की जाती है,
और इसके बाद स्पीड का ऑप्शन आता है, स्पीड पे ये देखिए आपको या तो आप रेगुलर पूरी स्पीड आप कम करना चाहते हो, पूरी स्पीड को आप छोटा घटा बढ़ा सकते हैं, स्पीड आप कम कर सकते हो, स्लो मोशन लगा सकते हैं, ठीक है।
जहां पर कुछ एडिटिंग का कमाल किया है। ठीक इसी प्रकार आज की इस वीडियो को गौर से जहां पर कुछ एडिटिंग जहां पर कुछ एडिटिंग का कमाल किया गया है।
अगर आप चाहते हैं कि टाइम वाइज सेकंड वाइज आप स्लो करना चाहते हो तो यहाँ से स्लो कर सकते हैं, यहाँ से बढ़ा सकते हैं इसकी। ये देखिए कुछ इस तरीके से आप कर सकते हैं अपने हिसाब से, इसको आप जो स्पीड है स्लो कर सकते हैं, फास्ट कर सकते हैं इस हिसाब से। तो ये देखिए जो आपकी स्पीड होगी, ये देखिए वीडियो की, ये देखिए यहां पर स्लो हो गई, स्लो मोशन में आ गया, ठीक है।
आज की इस वीडियो
अब इतने पार्ट में स्लो मोशन में, इसके बाद फास्ट हो जाएगी, ऑटोमेटिक फास्ट हो जाएगी, ठीक है। ये देखिए उतने पार्ट में, तो इस तरीके से आप ये लगा सकते हैं। अब देखिए यहां पर एक ऑप्शन आता है, ये मैंने आपको इस सारी चीजें फिल्टर, स्पीड, स्प्लिट करना आपको बता दिया, बीच में करना, ट्रिम करना, ट्रिम भी आपको जानते हैं, यहां से आपको कितना पार्ट आपको चाहिए इस वीडियो में उतना आप ट्रिम कर लीजिए, ठीक है।
ऐसी चीजें बता मैं मैं नॉर्मली यहां पर खड़ा हूं, आपको भी पता है।
यहां से कट कर लेंगे तो उतना पार्ट आपका यहां पर आ जाएगा। अब इतना पार्ट मैंने आपको बता दिया, ट्रिम करना भी बता दिया, स्प्लिट करना कि बीच को वीडियो को आपको कट करना, कितना पार्ट आपको चाहिए उसको हटा दीजिए, ठीक है। अब आते हैं zoom in zoom out feature, मैं आपको बताता हूं। जूम इन जूम आउट, ये वाला जो फीचर आता है, जैसे कि मान लीजिए जैसे वीडियो की शुरुआत, जैसे यहां से मैं इसको हटा देता हूं थोड़ा सा, जैसे ये शुरुआत में जूम इन हो जाए, जूम आउट हो जाए, लोग आप देखते होंगे, करते होंगे लोग, तो यहां से कितना पार्ट में चाहिए आपको, इतना पार्ट में चाहिए, सबसे पहले कट कर लीजिए, कट हो गया इतना पार्ट। अब इसमें चाहिए हमें क्या, जूम इन का फीचर, यहां पर आपको जाना है, लास्ट में यहां पर जूम का ऑप्शन मिल जाएगा। ये अब देखिए जूम आउट का है, जूम आउट हो जाएगा, आउट होके इन आ जाएगा, इन का करना है तो ऐसे आ जाएगा ऑटोमेटिक।
मैं नॉर्मली यहां मैं नॉर्मली यहां पर खड़ा हूं, आपको भी पता है, ऐसे खड़ा हूं तो मैं मैं नॉर्मली यहां पर खड़ा हूं, आपको भी पता है। मैं नॉर्मली यहां पर खड़ा हूं, आपको भी पता है।
लेफ्ट से जूम इन जूम आउट करना है, राइट से करना है, ये देखिए काफी सारे आपको मिल जाते हैं डाउन अप।
मैं नॉर्मली यहां पर खड़ा हूं, मैं नॉर्मली यहां मैं नॉर्मली यहां पर खड़ा हूं, आपको भी मैं नॉर्मली यहां पर
तो जूम इन करना है तो जूम इन कर देंगे, ये देखिए अब जैसे यहां पर मैं प्ले करूंगा, देखिए ऑटोमेटिक वीडियो ऐसे करके ऐसे करके जूम इन हो रही है ऑटोमेटिक।
मैं नॉर्मली यहां पर खड़ा हूं, आपको भी पता है, ऐसे खड़ा हूं तो आप
और भी करना चाहते हैं तो इसको और भी कर सकते हैं, यहां से आप जाना है यहां पर क्रॉप के ऑप्शन पे, क्रॉप पे जाएंगे तो आप यहां से इतना वीडियो जितना भी आपको करना है उतना आप क्रॉप भी कर सकते हैं। और ये देखिए zoom in zoom in feature लगा हुआ है, जूम इन हो गया इतना पार्ट, ठीक है।
मैं नॉर्मली यहां पर खड़ा हूं, आपको भी पता है, ऐसे खड़ा हूं तो आपको लग रहा होगा ऐसे मैं बात,
अब जूम आउट लगाना है तो इतना पार्ट में आपको जूम आउट लगाना है, ऐसे कर दिया, और इस पार्ट में आपने जूम आउट कर दिया, जूम आउट जूम आउट।
आपको लग रहा होगा, आपको लग रहा, आपको लग रहा होगा ऐसे मैं बात, आपको लग रहा
ये देखिए अब मैं आपको प्ले करता हूं, ये देखिए कैसे करके पहले जूम इन हो रहा है, इसके बाद जूम आउट हो रहा है, ये देखिए जूम आउट हो रहा है, ठीक है।
मैं नॉर्मली यहां पर खड़ा हूं, आपको भी पता है, ऐसे खड़ा हूं तो आपको लग रहा होगा ऐसे मैं बात कर रहा हूं, लेकिन अगर ये
तो ये जूम इन जूम आउट का फीचर है, यहां से लगा सकते हैं। अब दोस्तों मान लीजिए आपको और कोई इमेज ऐड करनी है साइड में, मान लीजिए मोबाइल ऐड करना है या फिर और भी स्क्रीन यूज करनी है, यहाँ पर इमेज यूज करना है, तो उसके लिए आपको क्या करना है, यहाँ पर ये ऊपर ऑप्शन है ना, ये इस पर आपको क्लिक करना है और यहां से आप अदर कोई भी, जैसे मान लीजिए स्क्रीन रिकॉर्डर आपको यूज करना है मोबाइल का, वो भी आप लगा, कोई अदर वीडियो यूज करना वो भी आप लगा सकते हैं। जैसे यहाँ पर एक कोई स्क्रीन रिकॉर्डर मैं ले लेता हूँ, ये वाला स्क्रीन रिकॉर्डर, ठीक है। अब ये स्क्रीन रिकॉर्डर मुझे यूज करना है, मैंने इसको यूज कर लिया यहाँ से। समझ के जाना, मैं आपको बेसिक चीज बता रहा हूँ, ज्यादा हवा हवाई में नहीं बता रहा हूँ, ठीक है। तो आप समझ जाएंगे कैसे कैसे यूज करना है इसको। और एक बार अगर आपने समझ लिया ना तो आपको कोई नहीं रोक सकता वीडियो एडिटिंग, एडिटिंग से। मैं आपको सारे तरीके बताऊंगा, कैसे बैकग्राउंड रिमूव होता है, कैसे आप ग्रीन पर्दे, देखिए ये आ गया ना आपका, ये देखिए ये आ गया आपका वीडियो, ठीक है। अब ये वीडियो आ गया आपका। अब यहां पर आप देख सकते हैं इसको साइड में लगाना है, आप साइड में लगा सकते हैं, ये देखिए साइड में लगा लिया। अब ये, ये, ये इसको क्या किया, साइड में लगा। अब यहां पर देखिए ब्लैक साइड में ब्लैक ब्लैक है, तो यहां पर आपको इस पर क्लिक करना है और यहां से जाना है आपको, इस पर क्लिक करके एक्स इस पे क्रॉप के सेक्शन में, और इसको यहां से आपको इतना पार्ट करके क्रॉप कर लेना है। अब देखिए यहां से आप अपने हिसाब से सारे फॉर्मेट में, कोई भी फॉर्मेट हो, आप सारे फॉर्मेट में आप यहां से क्रॉप कर सकते हैं। ये देखिए सारे फॉर्मेट, जितना भी पार्ट आपको चाहिए आप क्रॉप कर सकते हैं। तो मैंने, मुझे इतना पार्ट चाहिए तो मैं ऐसे करके इतना करके ऐसे क्रॉप कर लेता हूं और देख सकते हैं क्रॉप हो चुका है। और मैं इसको कहीं भी लगा सकता हूं यहाँ पर साइड में, ये देखिए, और ये भी चलेगा और साइड में स्क्रीन भी चलेगी, ये हो गया, ठीक है।
मैं नॉर्मली यहां पर खड़ा हूं, आपको भी पता है, ऐसे खड़ा हूं तो आप
अब देखिए मान लीजिए यहाँ पर आपको मोबाइल लगाना है, मान लीजिए यहाँ पर मोबाइल लगाना है, ठीक है, मोबाइल लगाना है तो आपको मोबाइल भी लगा सकते हैं, यहाँ पर क्लिक करना है। कोई भी पीएनजी फॉर्मेट आप मोबाइल का डाउनलोड कर सकते हैं इंटरनेट से। ये देखिए ये मैंने डाउनलोड करके रखा है, ये आपको लगा सकते हैं। और यहाँ पर आपने लगा दिया इधर साइड में, ठीक है, यहाँ पर साइड में लगाया आपने, ठीक है। अब इसको क्या करना है, लाइक इसको बढ़ा देना है, जितना भी आपको चाहिए टाइमिंग तक आपको इंक्रीज कर देना है, बढ़ा दिया। अब ये वाला फ्रेम क्या करना है, इसके ऊपर लगाना है ना, तो आपको ये मोबाइल नीचे चाहिए, मोबाइल फ्रेम नीचे चाहिए, ये वाला ऊपर चाहिए, ये देखो तभी ये लगेगा, ठीक है। अब इसको लाना है आपको और इस पर आपको ऐसे करके फिट कर देना है, ठीक है। जैसे आप फिट करेंगे और इसके बाद से देखना आप, ये देखिए ये इसके नीचे लग गया, ये देखिए अब मोबाइल में भी सेट हो गया, ये मोबाइल में भी चलने लगा।
मैं नॉर्मली यहां पर नॉर्मली यहां पर खड़ा हूं, आपको भी पता है, ऐसे खड़ा हूं तो आपको लग रहा होगा ऐसे मैं बात कर रहा हूं, लेकिन अगर यहीं पर मैं एडिटिंग करने लगूं like this, zoom in zoom out और है, और बैकग्राउंड आप देख सकते हैं अभी।
तो इस तरीके से आप यहाँ पर सेट कर सकते हैं ऐसे, ठीक है। तो देखिए मैं बता भी रहा हूं साइड में यहाँ पर जो भी चीजें वो शो भी हो रही है। तो इस तरीके से आप ये चीजें कर सकते हैं। ये तो बेसिक, आप देखिए दोस्तों, अब ये चीजें मैंने आपको बता दी। अब मान लीजिए आपको कोई भी वीडियो है उसका ऑडियो चाहिए, आपको ऑडियो चाहिए ना, ऑडियो चाहिए। मान लीजिए आपने वीडियो अलग शूट किया है, ऑडियो आपने अलग शूट किया है, ठीक है। अब ऑडियो आपको डालनी है, मान लीजिए ये आपकी वीडियो तो है लेकिन ऑडियो आपने अलग से शूट किया है, अलग माइक से शूट किया है, अलग एप्लीकेशन से शूट किया है, ठीक है। तो उसको करने के लिए वीडियो आपने बना लिया। अब इस ऑडियो का जैसे मान लीजिए इसका ऑडियो आपको नहीं चाहिए तो यहाँ पर क्लिक करके आप क्या करिए, यहाँ से इसको ऑडियो यहाँ से म्यूट कर दीजिए। ये देखिए यहाँ पर ऑडियो का ऑप्शन है, यहाँ से सारे ऑडियो ये म्यूट कर दीजिए, इन सभी के ऑडियो को आप म्यूट कर दीजिए।
मैं नॉर्मली यहाँ कर रहा हूं।
ये देखिए म्यूट हो चुके हैं, सभी के ऑडियो म्यूट म्यूट हो चुके हैं। अब क्या करना है आपको, अब दूसरा ऑडियो आपको लगाना है, तो यहाँ से आपका सेक्शन है, यहाँ से ये म्यूजिक पे जाना है।
आपको लग रहा होगा ऐसे।
अगर आप चाहें तो यहीं पर रिकॉर्ड भी कर सकते हैं, अगर आप ऑडियो अलग से यहीं पर डालना है तो यहाँ से आप रिकॉर्ड करके भी डाल सकते हैं, यहीं से आप रिकॉर्ड कर सक, कर सकते हैं, ऐसे बोल के आप लगा सकते हैं। जैसे प्ले करेंगे, हेलो दोस्तों कैसे हैं आप लोग, ये अलग चीज, ये वॉइस ओवर का ऑप्शन है कि जब आप वॉइस ओवर करेंगे किसी वीडियो में तो आप यहाँ से आवाज भी डाल सकते हैं, जो भी जितनी भी आवाज डालना चाहते हैं आप वॉइस ओवर करके डाल सकते हैं। लेकिन मैं वॉइस ओवर नहीं करना चाहता हूँ, ठीक है, तो मुझे आवाज ऐसे नहीं डाल दी, ठीक है, मैं करना है, ठीक है। वो देखो आ चुकी है आवाज। अब यहाँ से आप आवाज को डाल सकते हैं, हटा भी सकते हैं। तो मैंने यहाँ से आपको एक डेमो बता दिया, ठीक है। अब अलग से आपको इमेज चाहिए, वो चाहिए, क्या नाम है, ऑडियो चाहिए, तो यहाँ से मैंने रिकॉर्ड का बता दिया। अगर आप म्यूजिक पे जाते हैं तो यहाँ पर आपको क्या करना है, काफी सारे जो ऑडियो हैं, बैकग्राउंड म्यूजिक लगाना वो भी आप लगा सकते हैं। लेकिन अगर आप चाहते हैं वीडियो से म्यूजिक को लेना तो यहां से आपको क्लिक करना है और एक्सट्रैक्ट फ्रॉम लिंक, ये लिखा हुआ है ना, म्यूजिक एक्सट्रैक्ट फ्रॉम वीडियो, ये देखिए यहां से आप एक्सट्रैक्ट फ्रॉम वीडियो, मान लीजिए किस वीडियो का चाहिए, आपने कौन से रिकॉर्डिंग किया हुआ ऑडियो का, लाइक अगर आपने इसका किया हुआ है, इसका किया हुआ है, इसका किया हुआ है, इसका जिस जिसका भी किया हुआ है, आप उसका यहां पर क्लिक कर देंगे, ऑटोमेटिक उसका जो ऑडियो होगा एक्सट्रैक्ट हो जाएगा, ऑडियो आएगा, वीडियो नहीं आएगा, उसका सिर्फ ऑडियो आ जाएगा आपके पास, ठीक है, इसमें एक्सट्रैक्ट हो जाएगा, आपको कुछ नहीं करने की जरूरत है। ये देखिए वीडियो सेलेक्ट किया, जैसे अब ये देखिए यहां पर आ चुका है और उसको यहां से लगा देंगे। अब इसकी आवाज को यहां से छोटा बड़ा कर सकते हैं, मतलब घटा बढ़ा सकते हैं और यहां से ऐड कर देंगे। ये देखिए, अब देखिए ये ऑडियो जो होगी इसकी पॉज हो चुकी, बंद हो चुकी है और ये वाली ऑडियो चलेगी अब, ठीक है। ऐसे अगर और भी ऑडियो ऐड करना है तो और भी ऑडियो मतलब बैकग्राउंड म्यूजिक भी लगाना है, डबल ऑडियो ऐड करना है तो यहाँ से कर देंगे, क्लिक कर देंगे और यहाँ से देखिए यहाँ पर डबल म्यूजिक लग चुका है। ये देखिए आपका एक ओरिजिनल ऑडियो भी है ये वाला, और यहाँ से बैकग्राउंड म्यूजिक भी है। और बैकग्राउंड म्यूजिक आपको स्लो चाहिए तो यहाँ से क्लिक करके, रुकिए, यहाँ पर क्लिक करके इसका आप यहाँ पे क्लिक करके ऑडियो वॉल्यूम पे जाके इसका बैकग्राउंड स्लो कर देंगे, क्योंकि बैकग्राउंड म्यूजिक स्लो ही होना चाहिए।
दोस्तों लोग पैसे तो बहुत दोस्तों लोग पैसे तो बहुत कमाते हैं।
तो इस तरीके से आप ये सारी चीजें कर सकते हैं, ठीक है। अब मैंने आपको इतना बता दिया, अब चलिए ये तो आपको डेमो बता दिया, ठीक है। अब देखिए, अब बात करते हैं कि मान लीजिए आपको ग्रीन स्क्रीन यूज करना है, आपके पास ग्रीन स्क्रीन वीडियो है, ठीक है। मान लीजिए मैं यहां पर हूं और मुझे ग्रीन स्क्रीन में बनाना है, मैं फेस कैम ग्रीन स्क्रीन में बनाया है और उसको मैं बैकग्राउंड हटाना चाहता हूं। तो ये तो आपका मैंने आपको सारी चीजें बता दी कि कैसे कैसे क्या करना है, रोटेट करना है आप रोटेट कर सकते हैं, यहाँ से सारे फीचर्स हैं आपको। यहाँ मिरर करना है आप ऐसे ऐसे ट्रांसपेरेंट मिरर कर सकते हैं, ठीक है। और भी ऐसे काफी सारे फीचर्स हैं जो मैंने आपको, जो मेन फीचर है वो मैंने आपको बता दिया, जूम इन जूम आउट का, रिवर्स करना है वीडियो को आप बैक कर सकते हैं, पूरी रिवर्स कर सकते हैं, बात समझ गए। तो ये भी फीचर आपको मिलता है। ये तो मैंने आपको बता दिया कि इस तरीके से आपका हो गया, ठीक है। अब मैं आपको बताता हूं आगे कि ग्रीन स्क्रीन वाला कैसे यूज करें। जैसे मान लीजिए यहां पर ये वीडियो है, अब साथ में ही इस वीडियो में मान लीजिए, रुकिए यहां पर, सॉरी, ये वीडियो है, यहाँ से मैं आपको थोड़ा सा आइडिया बताता हूँ, ठीक है। ये वीडियो है, मान लीजिए मुझे डबल रोल चाहिए तो यहाँ पर कोई भी ग्रीन स्क्रीन यहाँ पर क्लिक करना है, यहाँ से आप क्लिक करेंगे और यहाँ से आपको डबल रोल वीडियो चाहिए। जैसे यहाँ पर मैंने ग्रीन पर्दे में आप पहले एक शूट कर लेंगे, जैसे यहाँ पर देख सकते हैं मैंने ग्रीन पर्दे में शूट कर लिया है ना, पहले से पहले अलग अलग वीडियो है मेरी। अब मैं इसको चाहता हूँ मेरे साइड में ही लगाना कोई भी वीडियो, ठीक है, ऐसे ग्रीन, तो यहाँ पर मैं देखिए ये यहाँ पर आ चुका है। अब देखिए इसका क्या होता है, जैसे भी आपको इस पर करना है आपको यहाँ पर क्लिक करने एक ऑप्शन आ जाएगा क्रोमा की, ये देखिए क्रोमा, यहाँ पर आपको क्लिक करना है और यहाँ पर आ गया। अब ये जो है ये पिकर, ये कलर पिकर, अब किस कलर को आपको ब्लर करना है यहाँ पर आपको क्लिक कर देना है। यहाँ पर जैसे मैंने क्लिक कर दिया, वैसे बैकग्राउंड को ग्रीन को, इसको आपको क्लिक कर देना और इंटेंसिटी आपको बढ़ा देनी है, यहाँ से बढ़ा देंगे, ये देखिए इंटेंसिटी बढ़ा दिया, क्लिक कर दिया, ये देखिए आपका बैकग्राउंड रिमूव हो गया। अब देखिए देखिए यहाँ पर मेरी दो वीडियो चलेंगी एक साथ, ये देखिए मेरा ये ये वाला वीडियो भी चलेगा, ये देखिए दोनों वीडियो चल रही है, बात समझ गए। तो इस तरीके से बैकग्राउंड, अब जैसे मान लीजिए बैकग्राउंड में अभी ये अभी ये वाला वीडियो है मेरा बैकग्राउंड में, अब मैं चाहता हूं बैकग्राउंड में कुछ और वीडियो लगाना, मतलब कोई अलग इमेज लगाना चाहता हूं, तो क्या करना है कि ये देखो अभी ये तो है, अगर मैं चाहता हूं दूसरा लगाना तो यहां से लगा सकता हूं। उसके लिए क्या करना होगा मुझे कि यहां पर क्लिक करना है और यहां से और एक नाम फोटो पे जाना है और यहां से जो भी बैकग्राउंड चाहिए, यहां पर इमेज पे गया और यहां से डाउनलोड पे गया। जैसे मैंने जहां आप इंटरनेट से डाउनलोड कर सकते हैं ना सेटअप की बैकग्राउंड, जो भी आप लगाना चाहें। जैसे कि यहां से काफी सारे मैं आपको कुछ एक डेमो दिखाऊंगा, ठीक है, आपको थोड़ा सा उससे आइडिया मिलेगा कि कैसे कैसे मैं आपको बता रहा हूं, जैसे आप सीख सके आगे। जैसे मैं यहां पर इसको क्लिक कर दिया और यहां से ओके कर दिया। अब देखिए यहाँ पर बैकग्राउंड आ गया, अब मैं इसको खिसका दूंगा यहाँ से, ठीक है, और ये देखिए यहाँ पर आ चुका है और इसको मैं यहाँ से बड़ा कर दूंगा, ठीक है। देखते जाना मैं कैसे बता रहा हूं आपको, ठीक है। अब देखो बैकग्राउंड लगा दिया, अब देखिए ये इमेज है, अब मैं चाहिए और बैकग्राउंड चाहिए, यहाँ पर क्लिक करके मैं डुप्लीकेट कर दूंगा इसको, ठीक है। जैसे डुप्लीकेट करूंगा ये बढ़ता जाएगा यहाँ से, देखते जाना आप, ठीक है। यहाँ पर क्लिक किया, डुप्लीकेट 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 जितने भी मैं कर दूंगा ये ऑटोमेटिक फाइल बढ़ती जाएगी। ये देखिए बढ़ चुकी। अब देखिए यहाँ पर मैंने जो क्रोमा की था यहाँ से मैंने इसको ऐड कर दिया यहाँ पर, ये देखिए, ठीक है। अब इसको मैं यहाँ से ऐसे करके जितना भी पार्ट में लगाना चाहूँ उतना मैं लगा सकता हूँ, ऐसे करके ऐड कर दिया, ठीक है। अब देखिए प्ले कर रहा हूँ तो ये देखिए बैकग्राउंड कुछ और था पहले, अब बैकग्राउंड ये हो चुका है, ठीक है। ये देखिए बैकग्राउंड हो चुका है। अब चाहता हूँ कुछ चीजें और ऐड करना, जैसे कि यहाँ पर मैं आपको बता देता हूँ थोड़ा सा, जैसे कि साइड में आपको कुछ समझाना है, आपको कुछ ऐड करना है, तो यहाँ पर फिर क्लिक करना है और यहाँ से जाके आप मोबाइल में समझाना चाहते हैं तो पहले से पहले फ्रेम ले लीजिए, ठीक है। मोबाइल फ्रेम एक ले लीजिए, जैसे मैं ले चुका हूं और यहां से साइड में लगा दिया मैंने फ्रेम, ठीक है। अब इसका क्या करना है आपको, ये इसको भी आपको क्रोमा की से क्रोमा की से आपको व्हाइट कलर जो है उसको हटा देना है और यहां से क्रोमा की अप्लाई कर देना है। यहां पर देख सकते हैं साइड में ये मोबाइल फ्रेम भी आ चुका है, ये देखिए। अब क्या करना है, मोबाइल फ्रेम भी आ चुका है। अब चाहते हैं आपकी इसमें थोड़ा सा मोबाइल फ्रेम में कोई ए, ए, चाहिए क्या, कोई वीडियो चाहिए, वीडियो चलाना चाहते हैं, यहाँ से क्लिक किया, जो भी वीडियो चाहिए, जैसे क्रोमा के में वीडियो चलाना चाहते हैं तो यहाँ से आप क्लिक कर देंगे। जैसे कि इमेज लगाना चाहते हैं, कोई इमेज समझाना है या फिर वीडियो लगा रहे हैं, कोई भी इमेज समझा रहे हैं, तो यहाँ से मैंने ये क्लिक कर दिया, ठीक है। और यहाँ से इसको करके ऐसे करके ऐसे किया और इसके बाद से क्या किया, ये ऊपर है तो क्या करना है कि ये जो है, अब देखो अभी क्या हो रहा है कि यहाँ पर ये जो फ्रेम लगाया है ये ऊपर है, तो आपको इसको नीचे करना है और मोबाइल को ऊपर कर देना है। तो ये देखिए कैसे ये सेट हो जाएगा। ये देखिए साइड में लग गया आपका ना, देखो कितना प्यारा लग रहा है, मैं समझा भी रहा हूँ, साइड में ये चीजें चल भी रही। अगर आप चाहें तो यहाँ पर वीडियो भी ऐड कर सकते हैं। यहाँ पर जैसे मैंने अभी क्या किया है, अभी इमेज लगाया हुआ है, इमेज हटा लगाया हुआ है, अगर चाहें तो आप इसमें वीडियो भी लगा सकते हैं, कोई भी वीडियो लगा सकते हैं। इसे सॉरी सॉरी ये तो अभी टेक्स्ट का आ गया, टेक्स्ट का बाद में बताऊंगा। कोई वीडियो लगाना है आपको तो यहाँ से आप क्लिक करेंगे, कोई भी वीडियो है 30 सेकंड का आपने ले लिया और इस वीडियो को यहाँ से किया, इस पे लगाया, ठीक है, और इसको क्रॉप कर दिया। यहाँ से क्रॉप भी करना पड़ेगा ना आपको, थोड़ा सा आपको क्रॉप करना पड़ेगा। ये देखिए क्रॉप किया आपने और ये यहाँ से क्लिक किया और यहाँ से ये देखिए वीडियो लाया और यहाँ से आपने वीडियो लगा दिया इसमें, ये देखिए ऐसे करके, ठीक है। अब ये जो भी होगा ये वीडियो भी चलेगा इसमें, ये देखिए वीडियो भी चलेगा मोबाइल फ्रेम पे, ठीक है। तो इस तरीके से आप समझा सकते हैं, इस तरीके से ऐड कर सकते हैं। तो ये सारे फीचर्स मैंने आपको बता दिए कैसे कैसे मैं एडिट करता हूं, ठीक है। अब बात आती है, चलिए मान लीजिए आपने वीडियो पूरा एडिट कर लिया, बना लिया, ठीक है। अब मान लीजिए जैसे कोई भी आपके वीडियो का, जैसे ये वीडियो है, ठीक है, जैसे मैं कोई भी वीडियो, चलिए रुकिए, जैसे मान लीजिए यहाँ से मैं और भी ऐड, वीडियो ऐड करना चाहूँ, जैसे कि ये वीडियो है, इसके पहले मुझे कोई और वीडियो चाहिए, जैसे यहाँ से मैंने इसको कट कर दिया और यहाँ इसके बीच में मुझे इसके पहले एक वीडियो चाहिए, तो यहाँ पर आपको इस पे ले जाना है और यहाँ से आपको क्लिक करना है और यहाँ से आपको इसके पहले कोई वीडियो लगाना है तो यहाँ क्लिक कर देंगे और इसको कर देंगे, तो ये देखिए इसके पहले ये वीडियो आ जाएगा, ये देखिए उस क्लिप के पहले ये वीडियो आ जाएगा। तो इस तरीके से आगे पीछे करके जब भी चाहें, जो भी इमेज वीडियो चाहें आप लगा सकते हैं, ठीक है। अब ये बात हो गई। अब दोस्तों एक चीज बताता हूं, जैसे मान लीजिए इस ऑडियो, इस वीडियो का आपको ऑडियो चाहिए, एक्सट्रैक्ट करना है, तो यहां पर आपको क्लिक करना है एक्सट्रैक्ट ऑडियो। जैसे आप क्लिक करेंगे ये देखिए इसका ऑडियो ऊपर आ जाएगा, वीडियो, अब उसको वीडियो हटा दीजिए, ऑडियो ऑडियो बचेगा, ठीक है। देखिए अब यहाँ पर इसको आगे कर देंगे, जैसे आगे करेंगे और यहाँ से आप ये इसको हटा सकते हैं और इसका ऑडियो यहाँ पर रह जाएगा, बात समझ रहे हैं। तो इस तरीके से आप क्या कर सकते, कर सकते हैं, उसका ऑडियो भी एक्सट्रैक्ट कर सकते हैं, बाहर निकाल सकते हैं, ठीक है। तो ये सारी चीजें मैंने आपको बता दी। अब मैंने आपको एडिटिंग बता दी, कैसे कैसे ग्रीन स्क्रीन यूज करना है, कैसे क्या करना है, फ्रेम लगाना है, ये सारे फ्रेम वगैरह आपको इंटरनेट से डाउनलोड करना है। अब मैं आपको सिंपल चीजें बता दिया, जूम इन जूम आउट को बता दिया, और भी ऐड करना चाहें आप, जितना भी जितना भी कट करना चाहें आप कट कर सकते हैं। ऐड द फिल्टर, ये यहाँ पे आते हैं ऑप्शन, यहाँ पे ये सारी चीजें आप ऐड कर सकते हैं और ऐसे करके आपका वीडियो रेडी हो गया, आपने वीडियो एडिटिंग कर ली, सारी चीजें कर लिया। अब यहाँ पर मान लीजिए कहीं आपको टेक्स्ट की जरूरत पड़ती है, और भी मैं देखे जैसे मैं आपको बताता हूँ, जैसे यहाँ पर आप कुछ बता रहे हैं, आपको थ्री डी एनिमेशन कुछ चाहिए आपको, तो यहाँ से आपको क्लिक करना है, यहाँ पर स्टिकर चाहिए, स्टिकर का ऑप्शन है, ठीक है। लाइव यहाँ पर जैसे किस टाइप का स्टिकर चाहिए आपको, जैसे हैप्पी चाहिए, यूट्यूब का चाहिए, फेसबुक का चाहिए, जो भी स्टिकर आप बता रहे हैं, जैसे व्हाट्सअप का चाहिए तो आप व्हाट्सअप के बारे में बता रहे हैं, व्हाट्सअप स्टिकर सर्च करेंगे और यहाँ से जैसे सर्च करेंगे ये देखिए व्हाट्सअप के लाइव यहाँ पर स्टिकर्स आ जाएंगे। ये देखिए व्हाट्सअप के लाइव, ये बहुत कमाल का है यार। जैसे व्हाट्सअप का स्टिकर लगाना है, ऐसा क्लिक कर दिया आपने और स्टिकर भी लगा सकते हैं लाइव और काफी इफेक्टिव लगेगी। ये देखिए आपने लगाया और यहाँ पर कर दिया और इसको साइड में लगा दिया, इसको क्लिक कर दिया। ये देखिए जैसे प्ले होगा देखना आप, ठीक है, जैसे प्ले होगा यहाँ पर स्टिकर भी आ जाएगा जो मैंने लगाया। ये देखिए स्टिकर भी लगा सकते हैं, ये देखिए ऐसे जो चाहें आप लगा सकते हैं। यहाँ पर स्टिक, यहाँ पर स्टिकर पर क्लिक करना है, को जो भी चाहिए, ये चाहिए हैप्पी चाहिए, जो भी चीज़ें चाहिए आप यहाँ से ऐड कर सकते हैं। जैसे कि यहाँ पर एरो चाहिए, सब्सक्राइब का चाहिए, सब्सक्राइब का चाहिए तो सब्सक्राइबर का चाहिए तो सब्सक्राइबर का करिए, सर्च करिए और यहाँ से देखिए सब्सक्राइब का आ गया, आप यहाँ से सब्सक्राइब का लगा सकते हैं बटन। तो जो भी चाहिए स्टिकर्स आप लाइव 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 वाले स्टिकर आप लगा सकते हैं। यहाँ पर आपको अलग से नहीं डाउनलोड करने की जरूरत है, कुछ नहीं करने की जरूरत है, यहीं पर लाइव स्टिकर आप लगा सकते हैं। ये देखिए आपका ऑटोमेटिक लाइव स्टिकर चल रहा है, ये देखिए इस तरीके से, ठीक है। तो इस तरीके से आप यहाँ पर फीचर मिलता है। आप बात करते हैं दोस्तों टेक्स्ट की, अगर आपको जरूरत पड़ती है, मान लीजिए कोई टेक्स्ट ऐड करना है, इस पार्ट में चलना है, इसको क्लिक करिए, टेक्स्ट पे गए और यहाँ से काफी सारे टेक्स्ट आप ऐड कर सकते हैं। ये देखिए फॉर्मेट मिलते हैं, जो भी आपको टेक्स्ट ऐड करना है आप यहाँ से ऐड कर सकते हैं। टेक्स्ट फॉर्मेट चाहिए, जो भी लिखना है आप लिख सकते हैं, टाइप करना है हेलो, और जो भी ऐड चाहिए यहाँ पर आपने किया और ये देखिए यहाँ पर जैसे आपका प्ले होगा और यहाँ पर ये देखिए टेक्स्ट आ चुका है, ठीक है। अब यहाँ पर ये आ चुका है यहाँ से, तो सॉरी सॉरी यहाँ से चलिए मैं बताता हूँ। जैसे मान लीजिए इसमें टेक्स्ट चाहिए, यहाँ पर क्लिक किया आपने, टेक्स्ट पे गए और यहाँ पर जो भी लिखना है आपने लिख दिया। चलिए मैं लिखता हूँ टेक चैंपियन, ठीक है, टेक चैंपियन मैंने लिखा यहाँ पर, टेक चैंपियन, अरे सॉरी भाई क्या हो रहा है, टेक चैंपियन मैंने लिख दिया, यहाँ से ओके कर दिया, ठीक है। अब ओके कर दिया यहाँ पर मैंने और यहाँ से आप देख सकते हैं ये देखिए टेक चैंपियन कर दिया, यहाँ से यहाँ लगाना है और इसके बाद यहाँ पर जाना है आपको कलर पे। कलर पे देखिए बैकग्राउंड करना है, जो भी करना है बैकग्राउंड लगा सकते हैं यहाँ से। इसका शैडो लगाना चाहें शैडो भी लगा सकते हैं, जो भी लगाना चाहें। ये देखिए शैडो भी बढ़ जाएगा, यहाँ से देखिए शैडो भी बढ़ रहा है, ये देखिए, ठीक है। स्ट्रोक लगाना चाहें स्ट्रोक लगा सकते हैं। तो टेक्स्ट में भी काफ़ी सारे आप चेंजेस कर सकते हैं और यहाँ से टेक्स्ट फॉर्मेट भी हैं, काफ़ी सारे टेक्स्ट फॉर्मेट भी आपको मिल जाते हैं, जो भी आप लगाना चाहें यहाँ से लगा सकते हैं। एडिट पे गए, ये देखिए, ठीक है। तो इस तरीके से आप जो मन चाहें आप ऐड कर सकते हैं। तो टेक्स्ट भी आप ऐड कर सकते हैं यहाँ से, और भी अगर टेक्स्ट ऐड करना चाहें टेम्पलेट मिल जाते हैं, ये देखिए यहाँ से इस टाइप के ब्लॉक का चाहिए तो ब्लॉक के देखिए टेम्पलेट लाइव मिल जाते हैं आपको। इस टाइप का चाहिए तो ये आप लगा लेंगे, ये देखिए कुछ इस तरीके से, और जैसे प्ले करेंगे तो कुछ इस तरीके से आपका साइड से आएगा, ये देखिए इस तरीके से। तो ये लाइव आपको मिल जाते हैं। तो इस तरीके से आप एडिटिंग करेंगे। आप बात कर लेते हैं, सारा सब कुछ आपने एडिट कर लिया। अब बात करते हैं एक्सपोर्ट करना है ना। अब देखिए यहाँ पर फॉर्मेट मिलता है, अब किस फॉर्मेट में आपको एक्सपोर्ट करना है, इसको इसमें यूट्यूब वीडियो में चाहिए, आप हर एक फॉर्मेट की वीडियो बना सकते हैं यहाँ से।
Instagram के लिए, टिकटॉक ये उसके लिए, टिकटॉक के लिए, ये देखिए सारी चीज़ें आपको मिल जाती हैं। जिस भी फॉर्मेट फेसबुक, जो भी फ्रेम चाहिए आपको, जिस भी फॉर्मेट में एक्सपोर्ट करना है, यूट्यूब में करना है, यूट्यूब वाला ये है, तो आप हर एक फॉर्मेट में एक्सपोर्ट करेंगे। जैसे एक्सपोर्ट करेंगे यहाँ पर आपको कैसे करना है, 720 में करना है, 1080p में करना है, 4K में करना है, 4K तक आप कर सकते हैं। तो आपको ओरिजिनल चाहिए तो ओरिजिनल 1080p कर सकते हो, यहाँ से एक्सपोर्ट करेंगे आपका वीडियो एक्सपोर्ट होना स्टार्ट हो जाएगा, ठीक है। तो I hope guys कि मैंने आपको सारी चीजें बता दी जैसे मैं एडिटिंग करता हूं, ठीक है। अब इसी में आपको सीखना पड़ेगा, ऐसे आपको एक्सपोर्ट हो जाएगा, ठीक है। अब यहाँ पर कोई भी वाटर मार्क नहीं आएगा, कुछ भी नहीं आएगा। सारी चीजें मैंने आपको बता दी, क्या क्या कैसे ऐड करना पड़ता है, कैसे वीडियो एडिट होती है, सारी चीजें मैंने आपको बता दी यहाँ से। I hope कि आपको सारा आइडिया मिला होगा कि कैसे मैं वीडियो एडिट करता हूँ, और मैं ऐसे ही करता हूँ, ठीक है। जो भी चीजें ऐड करनी होती हैं ऐसे आगे वीडियो लगाना है, यहाँ से किया और यहाँ से जो भी वीडियो ऐड करना है यहाँ से क्लिक कर दिया और वो वीडियो आगे ऐड हो जाएगा उसके। तो इस तरीके से आप वीडियो एडिट कर सकते हैं। बिल्कुल फ्री एप्लीकेशन है, आपको पैसे नहीं देने हैं। वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक करें, चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, और जो भी चीजें आपको चाहिए तो बस आपको क्या करना है कि आपको इंटरनेट से डाउनलोड कर लेना। सारी चीजें आप इंटरनेट से डाउनलोड कर सकते हैं। पीएनजी चाहिए, जो भी चाहिए आप गूगल का यूज करिए, बैकग्राउंड चाहिए, सब कुछ आप गूगल में जाके आप सर्च करके डाउनलोड कर सकते हैं। और इस ऐप के लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, जाकर इसे डाउनलोड कर लेना अगर चाहते हैं, क्योंकि ये मुझे काफी बेस्ट एप्लीकेशन, ब्लॉगिंग के अच्छे अच्छे वीडियो एडिट कर सकते हो। मैं, मैं जितना ज्यादा एडिट नहीं कर पाया हूं, नहीं बता पाया हूं, क्योंकि बहुत सारे फीचर रोटेट कर सकते हैं, यहां से अपने हिसाब से क्रिएटिविटी, क्रिएटिविटी आप डाल सकते हैं। कोई अगर आप एनिमेशन डालना चाहें तो यहां से आप क्लिक करके थ्री डी एनिमेशन भी डाल सकते हैं। यहां पर क्लिक करके ग्रीन स्क्रीन का कोई भी यूज करना चाहें आप लगा सकते हैं। जैसे कि कोई भी वीडियो आपको ऐड करना, शॉर्ट वीडियो ऐड करना है, आपको जो भी बड़ा वीडियो ऐड करना है तो यहाँ से क्लिक कर दिया, ठीक है, क्लिक किया, वो वीडियो आपके वहां पर आ जाएगा, साइड में आप लगा सकते हैं और सारी चीजें आप यहीं से करेंगे, आपको कहीं जाने की जरूरत नहीं है, सिर्फ आपको सीखना पड़ेगा। ये देखिए, जैसे इतना वीडियो चाहिए, यहाँ पर क्लिप लगा दिया, ये देखिए जैसा भी आप चाहिए फ्रेम में लगाना, मोबाइल फ्रेम में, ये देखिए यहाँ पर वीडियो भी चलेगा। तो इस तरीके से आप अपने हिसाब से क्रिएटिविटी दिखा सकते हैं। बस इसी तरीके से वीडियो में एडिट करता हूं। सारे फीचर्स मैंने बता दिया, कहां से एक्सपोर्ट करना है, कैसे करना है, ऑडियो रिकॉर्ड करना है, अगर इमेज लगा के वीडियो बनाना, सारी इमेजेस यहां पर आपको एक्सपोर्ट कर लेनी है, वीडियो नहीं लगाना, वॉइस ओवर करना है तो सारी वीडियो यहां पर लगाएंगे, ऑडियो यहां पर लगा देंगे और वीडियो एक्सपोर्ट हो जाएगी। तो इस तरीके से मैं करता हूं। I hope कि आपको काफी सारा आइडिया मिला होगा इस वीडियो से। वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक करें, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। फिर मिलता हूं एक और कमाल की वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।